हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं shree renuka sugar के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों, भरे गिरावट भरे मार्केट में दोस्तों इस शेयर ने लगभग 14% की तेजी करी है। पूरे एनएसई में ये टॉप वॉल्यूम गेनर बन के दिखाया और लगभग 115 मिलियन का धमाका इस शेयर में देखने को मिला है। इथेनॉल ब्लेंडिंग का फायदा होता हुआ देखने को मिला, प्लस Q4 के नतीजों में बहुत अच्छी उम्मीद है दोस्तों कंपनी में। और क्या होंगे 25 अप्रैल के यानी मंडे के टारगेट, स्टॉप लॉस रेजिस्टेंस, तो वीडियो का एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अपन आ गए खबरों पर। Multi bagger stock shree renuka sugar surges 60% in month. जी हाँ दोस्तों, एक महीने में 60% की रैली शेयर कर चुका है, एक हफ्ते में 15% का रिटर्न शेयर दे चुका है और एक साल में दोस्तों लगभग दोस्तों इस शेयर ने 500% से भी ज्यादा के पॉजिटिव रिटर्न दिए। डेफिनेटली शुगर ऐसा स्पेस काफी ज्यादा तेजी से बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है और सारे शुगर शेयर, चाहे वो मगध शुगर हो, अगर बात करें बजाज हिंदुस्तान, बलरामपुर चीनी, इन सभी स्टॉक्स ने आपको एक डिसेंट अमाउंट ऑफ रिटर्न कमाकर दिखाया है। आप देख सकते हैं Pawar advises sugar industries to focus on ethanol. जी हाँ दोस्तों, इथेनॉल ब्लेंडिंग पर फोकस करना होगा कंपनीज को और आप कह सकते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स में थोड़ी दिक्कत होगी भले shree renuka के, लेकिन दोस्तों इथेनॉल ब्लेंडिंग और आप कह सकते हैं कि शुगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट में कंपनी नंबर 1 है। और आप देख सकते हैं पूरे सेक्टर में सबसे ज्यादा मार्केट कैपिटल, इवन बलरामपुर चीनी से भी ज्यादा की मार्केट कैपिटल shree renuka sugars की होती हुई देखने को मिल रही है। Plus stocks to buy, strong sugar stocks will add sweetness to get your portfolio. आप देख सकते हैं स्टॉक्स टू बाय में दिए गए थे सारे शुगर स्टॉक्स और डेफिनेटली दोस्तों मार्केट एक तरफ चलता रहा और ये शुगर स्टॉक्स एक तरफ चलता रहा। इवन इंट्राडे के अंदर स्टॉक अपर सर्किट तक हिट करने वाला था, 18 से 19% की तेजी थी, लेकिन एट the end market की गिरावट के चलते स्टॉक में लगभग आपको हायर लेवल से 2 से 3% की गिरावट देखने को मिली। वहीं अगर बात करें स्टॉक के प्राइस की तो 12% की रैली दोस्तों शेयर में देखने को मिली है। आप देख सकते हैं शुरुआती कामकाज में जब गैप डाउन ओपनिंग थी तब स्टॉक बिल्कुल धीमे धीमे कामकाज कर रहा था, लेकिन लगभग 10:30 बजे के आसपास स्टॉक में स्पाइक आता है और लगभग 60 रुपए का जो मेजर रेजिस्टेंस था वो शेयर क्लियर करता है और अपना नया 52 हफ्तों का शेयर आज दर्ज करके दिखा देता है। तो डेफिनेटली शुगर, सारे शुगर स्टॉक्स में तेजी से आप देख सकते हैं। बजाज हिंदुस्तान टॉप वॉल्यूम में दूसरे नंबर पर 100 मिलियन का धमाका, 21 रुपए पर शेयर आ चुका है, 7% की तेजी एक दिन में शेयर ने करी है। मगध शुगर्स आप देख सकते हैं 2.5% की तेजी और बाकी के शुगर स्टॉक्स थोड़ा धीरे कम कामकाज करता है, लेकिन इन तीनों शुगर स्टॉक्स में काफी बड़ी तेजी होती हुई देखने को मिली। वहीं अगर मार्केट्स की बात करें तो मार्केट्स में आप देख सकते हैं बिकवाली का सेशन था और लगभग दोस्तों 750 अंकों की गिरावट आपको निफ्टी, माफ करेगा सेंसेक्स में देखने को मिली। निफ्टी में 200 अंकों की गिरावट देखने को मिली, लेकिन इनके विपरीत ये दोनों शेयर कामकाज करते हुए देखने को मिले। आप देख सकते हैं एक्टिव बाय वॉल्यूम में नंबर 1 पर ये ट्रे-, शेयर ट्रेड कर रहा था, नाम है इसका shree renuka sugars. इकसठ रुपए पैंतीस पैसे पर दोस्तों इस शेयर ने क्लोजिंग दी है, सात रुपए बीस पैसे की तेजी दोस्तों इंट्राडे में इस शेयर ने दर्ज करी है। अगर स्टॉक के दिन की रेंज की बात करें तो आप देख सकते हैं तिरसठ रुपए बीस पैसे तक गया स्टॉक। स्टॉक ने अपना हाई लगाया, अपना नया बावन हफ्तों का हाई लगाया और स्टॉक ने इवन अपर सर्किट के पास जाने की भी कोशिश करी है। लेकिन दोस्तों मार्केट की गिरावट के कारण स्टॉक में आप कह सकते हैं अपर सर्किट नहीं लगता है। अगर प्रीवियस क्लोज की बात करें तो चौपन रुपए पंद्रह पैसे पर प्रीवियस क्लोज हुआ था स्टॉक का। स्टॉक गैप डाउन ओपनिंग के चलते थोड़ा नीचे ओपन होता है, लेकिन तिरपन रुपए पिचहत्तर पैसे एग्जैक्टली इसी सपोर्ट से स्टॉक हाई लेता है और लगभग दोस्तों तिरसठ रुपए बीस पैसे तक जाता है। ऑलमोस्ट दस रुपए का स्विंग दोस्तों इंट्राडे में स्टॉक ने दिया है। और डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि सारे शुगर स्टॉक्स हो, चाहे वो बजाज हिंदुस्तान हो, सब में आपको मार्केट के खुलते ही एक अपॉर्चुनिटी नजर आई और आप कह सकते हैं कि शुगर एज अ स्पेस आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स आने वाले टाइम में भी दे सकता है, क्योंकि रशिया और यूक्रेन का सीधा सीधा फायदा आप कह सकते हैं इथेनॉल ब्लेंडिंग के स्टॉक्स को तो देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं शुगर श्री रेणुका एक महीने में लगभग दोस्तों साठ परसेंट के रिटर्न दे चुका है और डेफिनेटली काफी बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम इस स्टॉक में आपको देखने को मिलेगा आगे भी। वहीं अगर बात करें स्टॉक के बावन हफ्तों के हाई की, तो स्टॉक तीन परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है दोस्तों। प्रीवियस सेशन में ही, फ्राइडे के सेशन में इसने अपना नया बावन हफ्तों का हाई लगाया है और आप देख सकते हैं तीन परसेंट ये शेयर अभी नीचे कामकाज कर रहा है अपने बावन हफ्तों के हाई से। वहीं अगर बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स के, तो फाइनेंशियली कंपनी अभी आपको थोड़ी वीक नजर आ रही है, लेकिन दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट्स में कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है और काफी अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है, उस पर भी हम बात करेंगे। और मेरी यही सलाह है कि आप इसमें अपना INVESTMENT थोड़ा कम ही रखिए, थोड़ा थोड़ा आप धीरे धीरे इन्वेस्ट करिए, सारा चंक में इन्वेस्ट ना करिए। अगर कल के दिन गिरावट मिले तो मेरी यही सलाह है कि स्टॉक में आप एडिंग कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें टेक्निकल रेटिंग की, तो टेक्निकली शेयर अभी वेरी बुलिश जोन में ट्रेड कर रहा है और एक भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो स्टॉक को नेगेटिव साइड पर प्रमोट कर रहा है। आप देख सकते हैं moving average, technical indicators, moving average crossovers, हर तरफ बाइंग ही बाइंग जनरेट हो रही है और न्यूट्रल और नेगेटिव साइन का एक भी आप कह सकते हैं इंडिकेटर शो नहीं कर रहा है। वहीं अगर बात करें स्टॉक के रेजिस्टेंस की, अगर कल के दिन पैंसठ रुपए का रेजिस्टेंस, मंडे के दिन अगर पैंसठ रुपए का रेजिस्टेंस शेयर क्लियर कर देगा तो स्टॉक के लिए अपर साइड की जगह खुल जाएगी, तो sixty eight and seventy four ये तीनों टारगेट आपको इंट्राडे में शेयर में देखने को मिल सकते हैं। तो मेरी यही सलाह है कि अगर पैंसठ रुपए के ऊपर आपको स्टॉक मिले और कंसोलिडेट करे उसके ऊपर, तो डेफिनेटली आपको चौसठ रुपए और चौहत्तर रुपए के भी लक्ष्य आपको ईजिली स्टॉक में देखने को मिल जाएंगे। अगर सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट दोस्तों स्टॉक का आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, सपोर्ट की अगर बात करें तो पचपन रुपए, पचपन रुपए स्टॉक का एक अहम सपोर्ट है। अगर उस लेवल पर स्टॉक आए, अगर मान लीजिए मंडे के दिन भी गैप डाउन ओपनिंग होती है और अगर इस लेवल पर स्टॉक आ जाता है बाय चांस, तो मेरी यही सलाह है कि इस लेवल पर आप डेफिनेटली स्टॉक में ऐड करें, क्योंकि दोस्तों अगर इसके ऑल टाइम हाई की बात करें तो एक समय पर दो हज़ार नौ के टाइम पर ये शेयर एक सौ दस रुपए का लेवल छुआ है और अभी भी दोस्तों सेम सिमिलर सिचुएशन बनती हुई देखने को मिल रही है। और डेफिनेटली अगर आपको डिप में ये शेयर मिले तो मेरी यही सलाह है कि आप स्टॉक में एडिंग कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें प्राइस परफॉर्मेंस की, तो एक हफ्ते में सत्रह परसेंट के महातेजी दोस्तों स्टॉक में देखने को मिली है, एक महीने में चौसठ परसेंट और तीन महीने में अड़सठ परसेंट।
और एक साल में लाजवाब रिटर्न्स दिए हैं। 500 परसेंट के मैसिव रिटर्न्स दोस्तों इस शेयर ने दर्ज करें और डेफिनेटली एकदम लोअर लेवल से स्टॉक चलना चालू किया, कंसोलिडेट किया और एट the end आप देख सकते हैं मल्टी बैगर रिटर्न दोस्तों इस कंपनी ने कमा कर दिखाए। वहीं अगर कंपनी की वॉल्यूम की बात करें तो तीन करोड़ की वॉल्यूम दोस्तों पिछले दिन होती हुई देखने को मिली थी और आप देख सकते हैं तीन करोड़ से कितना बड़ा जंप लिया है। ऑलमोस्ट तेरह करोड़ पर भी वॉल्यूम देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं फाइव टाइम्स वॉल्यूम बढ़ती हुई देखने को मिली है। प्लस डिलीवरी परसेंटेज की अगर बात करें तो डिलीवरी परसेंटेज दोस्तों पच्चीस परसेंट देखा गया कंपनी का। ऑलमोस्ट तीन करोड़ शेयर ट्रेड हुआ है। डेफिनेटली पिछले दिन की अगर वॉल्यूम से कंपेयर करें तो पिछले दिन की वॉल्यूम और कल की डिलीवरी बिल्कुल इक्वल है। डेफिनेटली काफी अच्छा डेटा श्री रेणुका शेयर में वॉल्यूम में देखने को मिल रहा है। वहीं अगर बात करें दोस्तों कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो आप देख सकते हैं सिक्सटी टू परसेंट हिस्सा प्रमोटर ओन करते हैं और हमेशा शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखना चाहिए कि हाईएस्ट आप जो होल्डिंग होती है, हाईएस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न होता है वो हमेशा प्रमोटर्स के पास होता है। तो डेफिनेटली प्रमोटर्स ने अपना हिस्सा बनाकर रख रखा है, कोई भी हिस्सा प्लेस नहीं कर रखा, जो कि काफी अच्छा मोमेंटम बन सकता है स्टॉक के लिए। वहीं अगर बात करें पूरे सेक्टर की तो आप देख सकते हैं श्री रेणुका बलरामपुर चीनी के भी ऊपर ट्रेड कर रहा है in terms of market capital. तेरह हजार करोड़ की मार्केट कैपिटल दोस्तों इस कंपनी की हो गई, जो कि कमेंडेबल है। बलरामपुर चीनी की इवन दोस्तों आप देख सकते हैं दस हजार करोड़, ई I D Parry की ऑलमोस्ट नौ हजार करोड़। डेफिनेटली ये एक स्टॉक के लिए काफी अच्छा डेवलपमेंट है। वहीं अगर बात करें दोस्तों स्टॉक के चार्ट्स की तो दिसंबर महीने में, दिसंबर 2021 में स्टॉक कंसोलिडेट करा और लगभग दोस्तों अप्रैल के महीने तक दोस्तों इसी रेंज में शेयर कंप्लीट को कंसोलिडेट करता हुआ, जो कि दोस्तों तीस रुपए से चालीस रुपए इसी रेंज में शेयर कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला। और अप्रैल 2022 में आता है ब्रेकआउट स्टॉक अपर सर्किट लगाता है, चालीस बयालीस रुपए का लेवल आता है। एंड then दोस्तों अगेन स्टॉक में तेजी होती है, गिरावट होती है एंड then तेजी होती है। डेफिनेटली एक बहुत शानदार पैटर्न दोस्तों स्टॉक में देखने को मिला है और जो अप्रैल का महीना निकला है इसके लिए टर्न अराउंड होता हुआ देखने को मिला है। जी हाँ दोस्तों, स्टॉक में एक क्लियर टर्न अराउंड होता हुआ देखने को मिल रहा है और अगेन दोस्तों स्टॉक हंड्रेड रुपीज के लेवल्स की तरफ बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। वहीं अगर पिछले महीने की बात करें तो आप देख सकते हैं पिछले महीने तक दोस्तों स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था, ब्रेकआउट आया। अगर अपन और प्रिसाइसली देखें तो सर्किट लगा, देन सर्किट लगा, देन गिरावट हुई, कंसोलिडेशन हुआ, देन अगेन तेजी हुई, कंसोलिडेशन हुआ एंड देन अगेन तेजी हुई। तो दोस्तों डेफिनेटली जब भी ये स्टॉक लगातार तेजी करता है तो कंसोलिडेशन हमेशा करता है और ये एक काफी अच्छा इंपॉर्टेंट बात है। जब भी शेयर कंसोलिडेट करे दैट मीन्स कि दोस्तों स्टॉक में तेजी होने के चांसेस बन रहे हैं और ये शेयर कंसोलिडेट कर रहा है दैट मीन्स कि दोस्तों स्टॉक में तेजी हो सकती है। और अगर मंडे के दिन मान लीजिए शेयर कंसोलिडेट करता है तो मेरी यही सलाह है कि इस कंसोलिडेशन में आप स्टॉक में एडिशन कर सकते हैं और आने वाले एक से दो हफ्तों के अंदर शेयर आपको पिचहत्तर रुपए तक के लक्ष्य भी इजीली दिखा सकता है। अगर आप होल्ड करना चाहते हो तो दोस्तों एक से दो साल का और नजरिया रखें, सौ से डेढ़ सौ रुपए तक का टारगेट आपको मिनिमम इस शेयर में देखने को मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों अभी आप कह सकते हैं कि अभी और रनअप आना बाकी है, मार्केट्स अभी सत्रह हजार के लेवल्स पर चल रहे हैं और डेफिनेटली अगर अपन बावन हफ्तों का हाई की बात करें तो अट्ठारह हजार आठ सौ का बावन हफ्तों का हाई है, जो कि काफी दूर है और टेक्निकली स्टॉक आपको मिनिमम सौ रुपए तक का लक्ष्य दिखा सकता है। वहीं अगर बात करें दोस्तों कल के टारगेट्स की तो आपको कल सीएमपी पर खरीदारी करके चलना है इकसठ रुपए पचास पैसे पर। मेरी यही सलाह है कि सीएमपी पर ना करिए, क्योंकि सीएमपी पर मुझे लगता है कल के दिन मार्केट्स में मंडे के दिन मार्केट्स में गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है और आपको ये शेयर अट्ठावन से सत्तावन रुपए की रेंज में मिल सकता है। तो मेरी ये सलाह है कि अट्ठावन से सत्तावन रुपए की रेंज में आप स्टॉक में बाइंग करें और वहां से आपको एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है और इंट्राडे में स्टॉक बासठ रुपए तक का लक्ष्य दिखा सकता है। और डेफिनेटली थोड़ा बहुत मार्केट में गैप डाउन देखने को मिल सकता है, तो पैनिक सेलिंग ना करिएगा और डिप में हो सके तो बाइंग करें स्टॉक के अंदर। वहीं अगर बात करें दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स की, तो आप देख सकते हैं आ, कितना शानदार फाइनेंशियल्स में परिवर्तित होता देखने को मिला है। जून में 240 करोड़ का नेट लॉस था कंपनी का और अभी आप देख सकते हैं दिसंबर 2021 में 40 करोड़ का प्रॉफिट है। तो डेफिनेटली काफी अच्छा टर्न अराउंड कंपनी में देखने को मिल रहा है और जब ऐसा टर्न अराउंड होते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक में तो तेजी होना तय ही है। प्लस अगर दोस्तों कंपनी के अपन रेवेन्यू की बात करें तो सितंबर तिमाही में दोस्तों 1414 करोड़ का रेवेन्यू था और दिसंबर तिमाही में 2000 करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि एक आप कह सकते हैं कि 700 करोड़ का इजाफा रेवेन्यू में देखने को मिला है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है और इसी कारण से स्टॉक ने इतने अच्छे पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों thank you for watching this video.